Hello friends, welcome to my Study Fit channel. दोस्तों, आज मैं BMI test के बारे में डिटेल में बताने वाली हूँ। दोस्तों, यदि आप Physical Education के किसी भी competitive exams TGT, PGT, KVS, NVS, LT की प्रिपरेशन सिलेबस के अकॉर्डिंग कर रहे हैं तो मेरे चैनल पे सभी वीडियो सिलेबस के अकॉर्डिंग है। उन सभी वीडियोज को वॉच करके आप अपने प्रिपरेशन को बेहतरीन बना सकते हैं दोस्तों। एंड प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन सीरीज डेली बेसिस पे लगाए जाते हैं, उसका प्रैक्टिस करना न भूलिएगा दोस्तों। एंड दोस्तों, चलिए जानते हैं आज के टॉपिक BMI test क्या है। दोस्तों, सबसे पहले जानते हैं BMI का फुल फॉर्म क्या है। BMI यानी Body Mass Index. BMI का मतलब होता है दोस्तों, इसमें क्या टेस्ट किया जाता है कि किसी व्यक्ति की ऊंचाई और वजन का अनुपात, यानी किसी व्यक्ति की ऊंचाई और वजन का अनुपात देखा जाता है। यानी कि आपका वजन जो है वो लंबाई के हिसाब से ठीक है या नहीं, कि आप अंडरवेट यानी कि दुबले पतले में आते हैं कि ऑल गुड नॉर्मल में आते हैं या ओवरवेट में आते हैं, ये देखा जाता है। दोस्तों, जो BMI होता है वो शरीर की ऊंचाई और वजन के आधार पर शरीर में अनुमानित फैट जो होता है उसका मापन करता है। यह सीधे शरीर में मौजूद वसा को नहीं मापता, बल्कि मौजूद फैट का एक लगभग अनुमान लगाने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। यानी कि BMI यह निर्धारित करने में मदद करता है कि व्यक्ति का वजन सही है या नहीं। यानी दोस्तों, अधिक BMI शरीर पर बहुत अधिक वसा होने का संकेत देता है और कम BMI शरीर पर बहुत कम वसा होने का संकेत देता है। दोस्तों, यदि व्यक्ति का BMI जितना ज़्यादा होता है उसमें हृदय रोग, हाई ब्लड प्रेशर और डायबिटीज जैसी कुछ गंभीर रोग होने की अधिक संभावना होती है। दोस्तों, कम BMI भी स्वास्थ्य के लिए हानिकारक होती है, जैसे हड्डियां कमजोर, इम्यून सिस्टम कमजोर होना, एनीमिया आदि होने की संभावना होती है। यानी कि दोस्तों, BMI कम होना यानी दुबला पतला होना भी और BMI ज़्यादा होना यानी ओवरवेट हो जाना, मोटापा हो जाना भी, दोनों स्थिति में आपको हानिकारक प्रभाव देखने को मिलता है। यानी दोस्तों, BMI शरीर के वजन के कारण पनपने वाली समस्याओं की स्क्रीनिंग में उपयोगी भी होता है।
दोस्तों, BMI का उपयोग बॉडी बिल्डरों, एथलीटों, गर्भवती बुजुर्ग, गर्भवती बुजुर्गों, छोटे बच्चों के लिए नहीं किया जाता। दोस्तों, छोटे बच्चों के आकार को मापने का एक उपकरण होता है इन्फेंटोमीटर। तो दोस्तों, हम जानते हैं कि हमारा, हम BMI कैसे कैलकुलेट करते हैं।
हैं।
दोस्तों, कैलकुलेट करने का सबसे पहले जानिए कि BMI को फार्मूला तैयार किया था 1930 में एडोल्फ क्वेटलेट बेल्जियम के गणितज्ञ ने, और इसका फार्मूला होता है BMI कैलकुलेट करने का body weight in KG upon height in metre square, यानी कि आपका जो बॉडी का वेट है वो केजी में, उसके अपान जो आपका हाइट है वो मीटर में, मीटर स्क्वायर होगा। इसको कैलकुलेट कैसे करने करेंगे? मान लीजिए आपका वेट 77 केजी है और आपका जो लंबाई है, हाइट है, वो 165 सेंटीमीटर है, तो 165 को आप 100 से भाग देंगे तो आपका क्या हो जाएगा, 1.65 मीटर। ठीक है, 165 सेंटीमीटर यानी कि 1 मीटर और 65 सेंटीमीटर यानी 1.65 मीटर। तो 1.65 मीटर को हम दो बार गुणा करेंगे, यानी 1.65 गुणे 1.65, फिर क्या आएगा, सतहत्तर अपान two point seven two two five. तो इसका भाग दे देंगे, आएगा क्या, टू अट्ठाईस दशमलव दो आठ आ रहा है BMI आपका। कितना आया BMI, 28.28। तो दोस्तों देखते हैं कि 28.28 ओवरवेट है कि अंडरवेट है कि नॉर्मल है। तो दोस्तों अब हम जानेंगे कि BMI का क्लासिफिकेशन, वर्गीकरण डब्ल्यू एच ओ ने क्या किया है, यानी BMI classification by the W H O यानी कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने BMI का वर्गीकरण किया है। इसके आधार पर यदि आपका BMI 16 से नीचे है, यानी बिलो 16, यानी 16 से नीचे है आपका BMI, तो आप कुपोषण के शिकार हैं, यानी आप अंडरवेट हैं, यानी आपका वजन कम है, तो यह आपका मेलन्यूट्रिशन 2 में आएंगे, यानी कुपोषण का शिकार आप रहेंगे। तो इसके अंतर्गत कुपोषण 2 में आप आएंगे, मेलन्यूट्रिशन 2 में। एंड 16 से लेकर 18.9 तक रहेगा आपका BMI, तो आप अंडरवेट 1 यानी कि कुपोषण यानी कि मेलन्यूट्रिशन 1 में आएंगे। इसमें क्या होता है दोस्तों कि अंडरवेट यानी कम वजन होने पर, कुपोषण का शिकार होने पर 16 या 18.9 के बीच या इससे कम होने पर आपका डाइजेस्टिव प्रॉब्लम यानी पाचन गड़बड़ होगा, वीकनेस होगा, कमजोरी होगा, स्ट्रेस यानी चिंता होगा, एंजाइटी यानी कि आप चिंतित रहेंगे, स्ट्रेस तनाव में रहेंगे, मसल्स ब्रेकडाउन होगा आदि प्रॉब्लम्स आपका अंडरवेट यानी कम वजन यानी कुपोषण का शिकार होने पर होगा। तो कुपोषण का शिकार यानी अंडरवेट कब आप रहेंगे? सोलह या सोलह से नीचे या सोलह अठारह के बीच में, ठीक है। अब बात करेंगे यदि आपका BMI 19 से 22.9 के बीच में रहता है तो आपका नॉर्मल माना जाता है, यानी कि आपका सब गुड होता है, ऑल गुड होता है, सभी चीजें आपका सही रहती हैं, ठीक है। तो आपका कितना BMI होना चाहिए? 19 या 22 के बीच में, ठीक है, यानी 19 से 22.9 के बीच में आपका BMI है तो आप स्वस्थ हैं, ना आपका अंडरवेट है ना ओवरवेट है, आप नॉर्मल हैं, ठीक है, फिट हैं। एंड दोस्तों यदि आपका BMI 23 से 24.9 है तो आप ओवरवेट में आते हैं, यानी 22 से ज़्यादा आपका हो गया, 22 तक तो आपका नॉर्मल होगा, 19 से 22 के बीच में, 22.9 के बीच में, उससे ज़्यादा हो गया 23 से 24.9 तक तो आप ओवरवेट को हो गए। इसमें क्या प्रॉब्लम होता है? इसमें थकान, पाचन शक्ति कमजोर, सर्कुलेशन प्रॉब्लम आदि समस्याएं उत्पन्न होने लगती हैं। एंड दोस्तों जब इससे भी ज़्यादा 24.9 से भी ज़्यादा हो जाता है, यानी 25 से लेकर 28.9, तो आप ओबेसिटी यानी मोटापा के शिकार हो जाते हैं, ओबेसिटी ग्रेड वन में आते हैं। एंड दोस्तों उनतीस से तैंतीस दशमलव नौ के बीच में ओबेसिटी ग्रेड टू में आ जाते हैं। एंड ओवर चौंतीस यानी कि चौंतीस से ज़्यादा हो जाने पर आप ओबेसिटी ग्रेड थर्ड में आ जाते हैं, यानी अब आप मोटापा का शिकार हो गए हैं और आपको अब अपने पर ध्यान देना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो आप कई सारी बीमारियों के शिकार हो जाएंगे। तो इससे आपका ओवरवेट हो जाने, ओबेसिटी ग्रेड वन टू थ्री यानी मोटापा का शिकार हो जाने पर क्या-क्या परेशानियां होती हैं दोस्तों। इसमें डायबिटीज, हाइपरटेंशन, कोरोनरी डिजीज, जोड़ों में दर्द, आर्थराइटिस, फैटी लीवर आदि प्रॉब्लम्स हो जाते हैं। तो दोस्तों ये आपका था BMI WHO के द्वारा। दोस्तों एक बात और महत्वपूर्ण है कि 22 वर्ल्ड का सबसे बेस्ट BMI यानी बाईस दशमलव एक से ज़्यादा BMI नहीं होना चाहिए। तो वर्ल्ड का सबसे बेस्ट BMI कौन है? बाईस है। बाईस, उन्नीस, बाईस के अंदर है आपका तो बेस्ट BMI है, यानी कि बाईस है आपका वेस्ट, वर्ल्ड का बेस्ट BMI है ना। तो आप अंडर वेट में है ना ओवर वेट में, नॉर्मल है, फिटनेस फिट है आप, तो बाईस वर्ल्ड का सबसे बेस्ट BMI है, अर्थात बाईस दशमलव एक से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। तो दोस्तों रोजाना व्यायाम से ये सभी समस्याएं ठीक किया जा सकता है। तो दोस्तों ये था BMI के बारे में। दोस्तों आई होप कि सभी टॉपिक्स आपको क्लियर हो गए होंगे।
तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए। ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया कीजिए दोस्तों, जिससे मुझे एक नया मोटिवेशन मिले, जिससे डेली बेसिस पे आपके लिए मैं वीडियोज बनाती रहूं। एंड दोस्तों पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे जो ही मैं नया वीडियो अपलोड करूँगी उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।